Welcome to my channel guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल में। सो गाइस, आपको पता है कभी बिजनेस ऊपर जाता है तो कभी नीचे, ये सब चलता ही रहता है। एंड आज हम वैसे ही एक ऐसे दो केमिकल्स कंपनी के बारे में बात करेंगे, मतलब लाइक जो नीचे नहीं जा रही हैं लेकिन ऊपर ज़रूर भाग सकती हैं। तो आपको वीडियो पर पूरा एंड तक बने रहना, नहीं तो कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों की मिस हो सकती है। गाइस, आपको इन दोनों कंपनियों को फोकस में रखना है। रीज़न पूछिए वाई, बिकॉज क्वार्टर फोर्थ के नंबर्स आने वाले हैं, इनके रिजल्ट्स आने वाले हैं। And just because of that, मतलब नंबर देखोगे, उस जो नंबर जो देखने को मिलने वाले हैं ना, और इनके नंबर काफ़ी अच्छे देखने को मिलने वाले हैं। तो ये एक रीज़न रह सकता है, आप इसके साथ एक ये रीज़न रह सकता है कि आप इन कंपनियों को फोकस में, मतलब इनको आपको रखना ही चाहिए, ठीक है। गाइस कि पहले ये कभी माइक्रो कैप हुआ करती थी। क्या बात की जाए अगर ये कि गाइस ये कभी माइक्रो कैप कंपनीज हुआ करती थी, लेकिन अब ये बड़ी हो गई है, मतलब बढ़ गया है इनका मार्केट कैपिटल पाँच हज़ार करोड़ रुपए से। गाइस तो ऐसे में हमें इसमें आ, मतलब हम डिस्कस कर, कर सकते हैं कि ये कौन कौन सी कंपनीज हैं और इनके नाम क्या हैं, फंडामेंटल्स कैसे हैं और वो क्या काम करती हैं। तो गाइस जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया क्वार्टर फोर्स के रिजल्ट्स आने वाले हैं, ठीक है। क्वार्टर फोर्स के रिजल्ट्स मतलब लाइक आप कह सकते हो कि इसके अंदर हमें ये सब चीज़ें, पहले आपको चीज़ें देखनी होंगी कि कौन सी कंपनीज है, क्या है, क्या काम करती है, ठीक है। उसके साथ साथ आपको चीज़ों को नोट करके चलना पड़ेगा। तो गाइस क्वार्टर फोर्थ के नंबर्स पे तो रडार लेवल पे है, ठीक है, उसको ध्यान में रख के चलिएगा। अब बात करते हैं कंपनी की। सबसे पहले कंपनी का नाम है yasho industries. फिलहाल तो मैं आप लोगों को बता दूं आज आ, मतलब मार्केट की छुट्टी है रिगार्डिंग टू ईद उल फितर, ठीक है, तो मार्केट आज बंद है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको स्टडी करना है कल के लिए। आज मैं अपनी एक वीडियो और डालूंगी जिसमें मैं आप लोगों को इंटरडे ट्रेडिंग के लिए स्टॉक बताऊंगी, ठीक है, वो दूसरे चैनल पे है। आपको पता है मेरे दो चैनल, stockmarketbyrn और learn learneverythingbyrn, उस पर ही मैं चार्ट सिखाती हूँ, तो आप उस चैनल पर भी जाकर चार्ट सीख सकते हो कि आपको अगर लग रहा है ना कि ट्रेडिंग में स्टॉक सेलेक्ट करने में, चार्ट देखने में दिक्कत हो रही है, तो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसमें आप एंट्री करके चल सकते हैं, तो वहाँ मैं आप लोगों को चार्ट सिखाती हूँ, तो आप उसको सीख कर चल सकते हैं। एंड मैं वहीं पे इंटरनेट ट्रेडिंग के लिए स्टॉक्स कुछ बताऊँगी जिसमें मतलब आप इंडिकेटर्स लगाकर और आप उसको बाय करके चल सकते हो, ठीक है, बट आपको साथ के साथ अपना स्टॉप लॉस भी लेकर चलना है। चलिए गाइस, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि कल के मतलब कल जब मार्केट ओपन थी इसने साढ़े छः परसेंट का रिटर्न दिया था एंड पाँच साल में इसने बारह सौ परसेंट का रिटर्न दिया है। मतलब लाइक अगर मैं आप लोगों से बात करूँ पाँच साल की स्टार्ट के अंदर, तो देखिए ये पहले इस वाले पॉइंट पे आ गया था, देन अगेन यहाँ से रिजेक्शन देखने को मिला।
कहीं 2022 में इसने अपना मतलब एक ज़बरदस्त अच्छा रुक करके दिखाया था, बट वहाँ से आकर कंपनी रुक गई है एंड पिछले से अब तक ज़्यादा मतलब कुछ अच्छा मतलब इसमें आप कह सकते हैं एक मोमेंटम नहीं देखने को मिला। फिर बाद में इसमें एक गिरावट भी नहीं आई है, एक रुख है इस मोड, इस आप अगर ध्यान से दोगे ना इसी लेवल पे ये ट्रेड कर रही है, ठीक है। जब ये इसको क्रॉस कर जाएगी देन आपको ऊपर एक नया, नया एक मूवमेंट, एक नया पॉइंट देखने को, टारगेट प्राइस देखने को मिल जाएगा। कई ये छोटे साइज़ की कंपनी है, चार्ट में देखोगे तो पुराने लेवल्स को थोड़ा मतलब अगर आप देखो तो चार्ट को देखकर मतलब ऊपर गई है फिर नीचे आई है, तो ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। आप कह सकते हो कि केमिकल की इतनी बड़ी कंपनी नीचे जा रही है तो ये मतलब एक ही जो कंपनी है ऊपर ज़रूर मतलब ऊपर जा रही है, एक कंपनी नीचे जा रही है, ये कंपनियाँ ऊपर जा रही है, तो रीज़न क्या है? इस बिजनेस की भी तो कोई ना कोई बात होगी ना, बिजनेस शानदार होगा। मतलब मैं लाइक एग्जांपल दे रही हूँ कि अगर मान लो कोई और केमिकल इंडस्ट्री है, ठीक है, उसका प्राइस नीचे गिर रहा है, इसका प्राइस ऊपर जा रहा है, कंपनी ऊपर जा रही है, तो बिजनेस की बात करें तो वो काफ़ी शानदार है यशो कंपनी का। ये सब चीज़ें मतलब मेन पहले भी मायने में मतलब आप कह सकते हो कि मायने रखती हैं, पहले इसमें देखकर चलना चाहिए कि केमिकल का उससे कहाँ कहाँ पर मतलब एक प्रॉफिट हो रहा है। आप बात करो अगर मैं कंपनी के मार्केट कैप, ये कंपनी के बारे में काम क्या करते हैं तो काम देखोगे ये रबड़, केमिकल, लुब्रिकेंट जो कि एडी फूड मतलब हमारी जो ऑटो सेक्टर से रिलेटेड होता है, फूड ऑक्सीजन जो हमारे एडिबल्स फूड्स होते हैं उन सब चीज़ों में इसका यूज होता है, स्पेशलिस्ट केमिकल देखा जाता है एंड अच्छा यानी कि बहुत अच्छा काम करिए, इसका बिजनेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कमाल का है। अगर आप देखोगे ना मार्केट कैप ज़्यादा कुछ बढ़ानी है, 2000 करोड़ का हमें मार्केट कैप इसका देखने को मिलता है, ठीक है गाइस। वही अगर मैं बताऊँ कंपनी की लाइक अगर आप बिजनेस डिवीज़न देखोगे तो tyres, houses, seals, hoses, seals and automotive components, components इन सब में देखने को मिलता है, कन्वेयर बेल्ट्स में देखने को मिलता है, ठीक है। एंड आप देख सकते हो रेवेन्यू कितना ग्रोथ कहाँ कहाँ से मिल रहा है इसको, ठीक है गाइस। ये सब चीज़ें क्लाइंट मेन आ गया क्लाइंट, उनके क्लाइंट बहुत ज़बरदस्त है। देखिए Dabur, Hindustan petroleum, Indian Oil, Apollo tyre, CEAT, Adani Wilmar, मतलब जेके टायर्स, एमआरएफ, ठीक है गाइस। अब मैं इस कंपनी की बात करूँ तो क्वार्टर थर्ड में, मतलब ये क्वार्टर थर्ड का मतलब इसकी प्रेजेंस ऑफ इंडिया ना, इंटरनेशनल और इंडिया, इसकी जो प्रेजेंस है इंडिया एंड इंटरनेशनल दोनों में है। ये क्वार्टर थर्ड का डाटा है, जब क्वार्टर फोर्थ के नंबर आ जाएंगे तो आप उसके डाटा भी देख सकते हो एंड एंड उनको कंपेयर करके भी चल सकते हो। देखिए छोटे टाइप की कंपनी है लेकिन इसका प्रेजेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। अब इसके अगर बैलेंस, मैं इस कंपनी के अगर आपसे बैलेंस शीट की बात करूँ, सबसे पहले आप इसका प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस में देखिए दो चार आठ बारह, ठीक है, बड़ा है। फिर आप यहाँ देखेंगे प्रॉफिट इक्कीस तिरपन चौंसठ, फिर थोड़ा सा यहाँ पर लेवल पर डिप देखने को मिला, लेकिन इसमें भी काफ़ी अच्छा एक परफॉर्मेंस देखने को मिला है। अब इसकी अगर मैं बात करूँ कंपाउंडिंग ग्रोथ की, तो आप देखिए हल्का सा यहाँ पर सेल्स ग्रोथ में गिरावट है, प्रॉफिट में वो भी थोड़ा मार्केट वॉलेटिलिटी की वजह से, लेकिन इसका रिटर्न ऑफ इक्विटी देख सकते हो, सी एच जी आर भी कितना अच्छे तगड़े से बढ़ा है, ठीक है। आप कंपनी के रिजर्व देखें तो काफ़ी अच्छे हुए हैं, बड़े ही हैं। बोरोइंग थोड़े से, हाँ देखिए कंपनी पे मतलब आप कह सकते हो प्रॉफिट कंपनी पे हल्का फुल्का सा कर्जा है, ठीक है। अब देखिए इनफैक्ट कंपनी पे कर्जा है, अगर कर्जा तो होना कोई गलत बात नहीं है, अगर आप बिजनेस एक्सपेंड करोगे तो कर्जा तो होता ही है। एंड हम अगर प्रॉफिट, ऐसा नहीं कि प्रॉफिट नहीं हो रहा है कंपनी को, लोन होता जा रहा है, तो वो एक नेगेटिव पॉइंट देखने को मिल जाता है, ठीक है। गाइस देखिए पहले भी कभी पाँच सौ छः सौ करोड़ की कभी कंपनी हुआ करती थी, ठीक है, कितनी पाँच सौ छः सौ करोड़ की कंपनी हुआ करती थी। और जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि अब इसका मार्केट कैप दो हज़ार करोड़ तक का पहुंच गया है, पी इसका फोर्टी है और आर ओ सी आर ओ ई भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। गाइस अब मैं इसके प्रमोटर होल्डिंग की बात करूं तो प्रमोटर होल्डिंग में आप देखोगे बड़े हैं, ठीक है। प्रमोटर होल्डिंग सेवेंटी टू हुई है, पब्लिक की सत्ताईस है, एफ आई एस की जीरो पॉइंट थर्टीन जो कि कुछ नहीं है, दोनों खेल में इन्हीं का इन्हीं का ही है। गाइस कभी भी कुछ होगा तो ये इसका कंपनी का कोई मायने नहीं रखता, प्रमोटर और पब्लिक के ही उससे होगा, ठीक है। चीज़ें इनको ही हैंडल करनी पड़ेंगी, देखनी पड़ेंगी। गाइस मैं जब प्रमोटर बेचते हैं तो जो भी माल होता है ना वो पब्लिक के पास जाता है, तो ऐसे में अलर्टनेस बनाकर चलनी बहुत ज़रूरी है जब किसी कंपनी में प्रमोटर और पब्लिक बस ये दो लोग ही हों। तो yasho industries को रडार लेवल पर लिखना है क्वार्टर फोर्थ के नंबर के लिए, जो कि मैंने आप लोगों को समझा दिया। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कंपनी की, जो कि है एफ सी एल, जिसको आप फिनोटेक्स केमिकल लिमिटेड कहते हो, ठीक है। इसकी भी कल के दिन डेढ़ परसेंट की तेजी थी, छः महीने बाईस परसेंट, पाँच साल में साढ़े आठ सौ परसेंट, साल भर में इसमें पचपन परसेंट देखने को मिला है। गाइस देखिए एफ सी एल का चार्ट देखेंगे तो सिक्स मंथ का, वन ईयर का, ठीक है, इसमें भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, लेकिन बीच में आप कह सकते हो पिटा भी है, जो कि ये लेवल आपको एक साल में देखने को मिल रहा है। काफ़ी वॉलेटिलिटी चलती है इसमें। क्वार्टर थर्ड के नंबर के बाद स्टॉक में एक तरीके से आप कह सकते हो कि बहुत अच्छी तेज़ी भी आई थी। एंड अगर मैं चार्ट को जूम करके दिखाऊँ, एक रफ्तार इसने पकड़ी थी, ठीक है। ये भी एक केमिकल सेगमेंट से बिलोंग करता है। एंड अगर मैं इसके बैलेंस सबसे पहले बताऊँ तो नाइनटीन सेवेंटी नाइन में ये स्टार्ट हुई थी। गाइस अब इसकी अगर मैं बात करूँ काम की, तो आप काम देख सकते हैं नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इनकॉर्पोरेटेड थी। इसका textile, construction, water treatment, fertilizer, leather, paint and industry, इन सबसे रिलेटेड ये काम करती हैं।
गाइस कैश इक्विवेलेंट की बताऊँ तो बत्तीस करोड़ का देखने को मिलता है, ठीक है। शॉर्ट टर्म में अब देखिए, अब मैं इसकी अगर फंडामेंटल्स की बात करूँ तो इसका आप देख सकते हो मार्केट कैप चार हज़ार करोड़ का है, पी इसका थर्टी सिक्स है, R O C R O E काफ़ी अच्छे है, इंडस्ट्री पी इसका थर्टी फोर है, आसपास ही देखने को मिलता है, ज़्यादा कुछ ओवर वैल्यूड पे नहीं है। आप प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो फोर्टी फाइव, फिफ्टी सेवन, नब्बे और एक सौ सत्रह देखने को मिलती है, ठीक है। कंपाउंडिंग भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है इसके अंदर अगर आप देखोगे तो, ठीक है। अब मैं बात करूँ इसकी रिजर्व्स की तो वो भी देखिए बड़ी हैं, बोरिंग इसके कम हुए हैं, ठीक है। देखिए माइक्रो कैप से ये मतलब स्मॉल कैप हो गई है, माइक्रो से ये स्मॉल कैप में कन्वर्ट हो गई है। की पॉइंट्स भी इसके बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अच्छा लॉस है एंड अस्सी से ज़्यादा इसका क्रैश, मतलब पहले बीच में क्रैश हुई थी बट अब इतना अच्छा, नहीं छोटी कंपनी है ना ये, तो गाइस इसमें ये सब चीज़ें चलती ही रहती हैं, तो आपको इन सब चीज़ों को ध्यान में रखने के चलना है। लेकिन इन कंपनी के नंबर बहुत ही इम्पोर्ट मतलब इम्पोर्टेंट होते हैं। अगर आप देखोगे इसके अंदर share holding pattern sixty five, eighty two, three and thirty काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। गाइस ऐसी कंपनी में नंबर थोड़े भी अगर उन्नीस बीस होते हैं तो देखिए लिटरली मैं आपको एक चीज़ बताऊं तो वहाँ से उस कंपनी से निकल जाना चाहिए, क्विक डिसीजन लेना चाहिए। लेकिन वहीं बड़ी कंपनी में अगर ये सब चीज़ें देखने को मिलती है तो आप एक चांस देकर चल सकते हो, ठीक है। गाइस देखिए आपको ये दोनों कंपनीज रडार लेवल पे लेकर चलनी है। क्वार्टर फोर्स के नंबर्स के लिए ये दोनों ही बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाली हैं। हो सकता है यसो इंडस्ट्रीज इससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करके दिखाए, लेकिन कहीं ना कहीं अब इसमें भी एक पोटेंशियल है आगे बढ़ने का, स्लो बट है। बाकी मैं आपको यही कहूँगी खुद से स्टडी करके चेक करके देन तभी इन्वेस्ट करके चलिएगा। चैनल पर नए हैं ना तो लाइक करना मत भूलिएगा। बाय गाइस, थैंक यू, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।